नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी। आज आपके सामने जो मैंने सीरीज शुरू की थी, आपने कहा था कि सर India Current Affairs का रिवीजन कराइए, उसी सीरीज के लिए ये वीडियो रहेगा। पाँच या छः वीडियो हैं पहले अपलोड किए जा चुके हैं, प्लेलिस्ट बना दी गई है, आपने नहीं देखा है तो वहां पर जाकर देख सकते हैं। इस सेशन में India Current Affairs का जो रिवीजन है साथियों, जनवरी से लेकर अगस्त तक आपको करवाया जाएगा। इस सेशन में मैं 25 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो शेयर करूंगा आपके साथ, और उन प्रश्नों से जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं आपकी आगामी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए उपयोगी होंगे वो भी मैं शेयर करूंगा। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास अगर साथियों आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक व सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में पीएम श्री योजना के लिए शिक्षा मंत्रालय ने कितने स्कूलों का चयन किया है? आपसे पूछा है कि पीएम श्री योजना के लिए शिक्षा मंत्रालय ने कितने स्कूलों का चयन किया है, तो आंसर होना चाहिए 9000 विद्यालयों का है जो पीएम श्री योजना के तहत है जो चयन किया गया है। योजना को 5 सितंबर 2022 को है जो अनुमोदित किया गया था। ये भी आपको पता होना चाहिए कि योजना को अनुमोदित कब किया, अनुमोदित कब किया गया, 5 सितंबर 2022 को अनुमोदित किया गया था। इस योजना के क्रियान्वयन से नई शिक्षा नीति के क्रियान्वयन में है जो मदद मिलेगी, यानी जो नई शिक्षा नीति है उसके क्रियान्वयन में से क्रियान्वयन में मदद मिलेगी किससे, इस योजना। कौन सी योजना, पीएम श्री योजना से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में 100% रेलवे नेटवर्क विद्युतीकरण प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है आपको पता है, पहला दे रखा है तो प्रथम से प्रश्न बनता है। 100% रेलवे नेटवर्क विद्युतीकरण प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? तो आपका आंसर होना चाहिए हरियाणा है, वो बना है हरियाणा। भारतीय रेलवे ने मार्च 2023 में हरियाणा हरियाणा रेलवे नेटवर्क का 100% है जो विद्युतीकरण है पूरा कर लिया है। इसमें बताया गया है कि ब्रॉड गेज नेटवर्क 1701 रूट किलोमीटर है जो 100% है जो विद्युतीकरण हो चुका है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला बना है साथियों 100% रेलवे नेटवर्क विद्युतीकरण पूरा करने वाला कौन, हरियाणा राज्य है। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारत की पहली क्वांटम कम्युनिटी आधारित दूरसंचार नेटवर्क लिंक को कहां संचालित किया गया? इंपॉर्टेंट है, भारत की प्रथम क्वांटम कम्युनिटी आधारित दूरसंचार नेटवर्क लिंक को कहां संचालित किया गया? तो आंसर रहेगा नई दिल्ली में संचालित किया गया। यह क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, क्योंकि यहाँ पर भारत की ये पहली क्वांटम कम्युनिटी आधारित दूरसंचार नेटवर्क लिंक है, इसको नई दिल्ली में है जो संचालित किया गया है। इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आपसे पूछा है कि हाल ही में नौ बार साक्षरता कार्यक्रम है उसको किस अवधि तक के लिए प्रारंभ किया गया है? तो 2026-27, इसकी शुरुआत 2022-23 से हुई, इसे अब 2026-27 तक है जो जारी रखा जाएगा। उद्देश्य क्या रहेगा? 15 वर्ष या उससे अधिक निरंतर साक्षर करना, यानी जो 15 वर्ष या उससे अधिक की उम्र के हैं उनको अगर साक्षरता की जरूरत है तो वो अगर साक्षर बनना चाहते हैं तो इन्हें निरंतर यानी लगातार इस पर कार्य किया जाएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा को साक्षर किया जाए। किस कार्यक्रम के तहत? नो साक्षरता कार्यक्रम के तहत। कब तक? 2026-27 तक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, पूछा जा सकता है। और इनसे पूछ सकता है कि इसमें कौन सहायता कर रहा है, तो एनसीईआरटी का जो दीक्षा मंच है साथियों वो सहायता कर रहा है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। आपसे पूछ सकता है कि नो भारत साक्षरता कार्यक्रम में एनसीईआरटी का कौन सा मंच है जो सहायता कर रहा है? दीक्षा मंच है जो इसमें सहयोग कर रहा है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया है कि तुर्की की मंजूरी के बाद नाटो का इकतीसवां सदस्य कौन बना है? फिनलैंड बना है। ई आर ओ में यह प्रश्न पूछा गया था साथियों, शायद आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। आपसे पूछा है तुर्की की मंजूरी के बाद है जो नाटो का इकतीसवां सदस्य कौन बना है? नागालैंड है जो बना है साथियों। उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो के सचिव जेम्स स्टोल्टनबर्ग ने इसकी घोषणा की कि नाटो और नाटो की स्थापना है जो उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। कौन बना है इकतीसवां सदस्य? फिनलैंड बना है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। आगे है, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। भारत किस देश के साथ मिलकर दसवां सिनलेक्स 2023 संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है जो किया? भारत ने किस देश के साथ मिलकर दसवां सिनलेक्स 2023 संयुक्त नौसेना अभ्यास है किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। तो आंसर रहेगा श्रीलंका के साथ है जो मिलकर भारतीय ने, भारतीय सेना ने कौन सा अभ्यास है सिनलेक्स 2023 से किया। नौसैनिक अभ्यास है साथियों ये। इसका आयोजन कोलंबो में हुआ। यह दसवें क्रम का था। भारत की ओर से आईएनएस सावित्री, आईएनएस किल्टोन ने इसमें भाग लिया। ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन से जहाज ने भाग लिया, आईएनएस किल्टोन व आईएनएस सावित्री ने इसमें भाग लिया। किसके साथ मिलकर किया? श्रीलंका के साथ। कौन सा किया? सिनलेक्स 2023 संयुक्त नौसेना अभ्यास है। कौन से क्रम का है? दसवें क्रम का है। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया है कि मियामी ओपन 2023 है जो किसने जीता?
मियामी ओपन 2023 है जो किसने जीता? डेनियल मेदवेदेव ने जीता। डेनियल मेदवेदेव ने इटली के जन्निक सिन्नर को इसमें हराकर है जो जीता। आपसे पूछे मियामी ओपन 2023 किसने जीता? आंसर होना चाहिए डेनियल मेदवेदेव। और इटली के जन्निक सिन्नर को हराकर इन्होंने जीता है, यानी ये क्या हो गए? उपविजेता हो गए। पूछा जा सकता है, क्वेश्चन शानदार है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करें साथियों। The Indus entrepreneurs TI Rajasthan की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आपसे पूछा है the Indus entrepreneurs TI Rajasthan की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? सिन्नू झावर है जो पहली महिला बनी है। सिन्नू झावर को 2023 से 2025 तक दो साल के कार्यकाल के लिए टीआई राजस्थान का अध्यक्ष है बनाया गया है। इन्होंने डॉक्टर रवि मोधानी का स्थान लिया। आपसे पूछे किसका स्थान लिया? डॉक्टर रवि मोधानी का स्थान है जो लिया। क्या है? The it's entrepreneurs TI Rajasthan की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? शिन्नू झावर बनी। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया कि हाल ही में पीवी सिंधु किस बैडमिंटन टूर्नामेंट के महिला एकल में उपविजेता रही? कौन है? पीवी सिंधु किस बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल में है जो उपविजेता रही? तो आंसर रहेगा मैड्रिड स्पेन मास्टर टूर्नामेंट है, उसके उपविजेता कौन रही? पीवी सिंधु रही। विजेता इंडोनेशिया की मरिस्का बनी। कौन विजेता कौन बनी है? इंडोनेशिया की है मरिस्का है जो विजेता बनी है। पीवी सिंधु है जो उपविजेता किसकी बनी? Madrid Madrid Spain master tournament है, उसमें उपविजेता बनी है पीवी सिंधु। आगे है, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मिशन आर्टेमिस सेकंड के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? कृष्णा हेमांक कोच बनी है। साथियों इंपॉर्टेंट रहेगा, नासा ने इसको भेजा है, भेजेगा आगे, इंपॉर्टेंट है, इसकी घोषणा हो चुकी है। तो पूछा जा सका सकता है आपसे कि मिशन आर्टेमिस सेकंड के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है? कृष्णा हेमा कौन सी बनी है। यह मिशन नासा भेज रहा है, इसमें चार अंतरिक्ष यात्री जाएंगे, Reid Wiseman, Victor Glover, Jeremy Hansen और कृष्णा कोच। ये बताया जा रहा है कि 2024 की शुरुआत में या 2025 में इसको भेजा जा सकता है। इंपॉर्टेंट है साथियों, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को पोलैंड का कौन सा शीर्ष पुरस्कार दिया गया? ऑर्डर ऑफ वाइल्स एंगल है जो दिया गया। किसे दिया गया? यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को पोलैंड का कौन सा शीर्ष पुरस्कार दिया गया? ऑर्डर ऑफ व्हाइट ईगल दिया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में साथियों पूछा जा सकता है कौन सा ऑर्डर ऑफ व्हाइट एंगल किसने दिया? पोलैंड का ये शीर्ष पुरस्कार है। यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को यह अवार्ड दिया गया।
आगे है, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में कौन पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में पहली महिला ऑन फील्ड अंपायर बनी है? किम कॉटन। कौन बनी है? किम कॉटन। क्या बनी है? पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में पहली महिला ऑन फील्ड अंपायर, यानी जो पुरुष टी ट्वेंटी मैच होता है उसमें पहली ऑन फील्ड महिला अंपायर कौन बनी है? किम कॉटन बनी है। ये न्यूजीलैंड की महिला अंपायर है, ये भी आपको पता होना चाहिए। कहाँ की है किम कॉटन? है न्यूजीलैंड की महिला अंपायर है। इन्होंने यह उपलब्धि 5 अप्रैल को न्यूजीलैंड व श्रीलंका के मध्य जो मैच खेला गया था उसमें यह बनी। कब? श्रीलंका व न्यूजीलैंड के बीच 5 अप्रैल को जो मैच खेला गया था उसमें यह बनी। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में भारत को कितने वर्ष के लिए संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के लिए चुना गया है? तो चार वर्ष के लिए। भारत को कितने वर्ष के लिए संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग के लिए चुना गया है? तो चार वर्ष के लिए। भारत का कार्यकाल जनवरी 2024 से शुरू होगा। भारत है जो इसका सदस्य 2004 में बना था। ये भी अपने को पता होना चाहिए कि भारत है जो संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग है इसका सदस्य कब बना था? 2004 में है जो भारत इसका सदस्य बना था। अब कितने चार वर्ष के लिए इसको चुना गया है? कार्यकाल है जो जनवरी 2024 से शुरू होगा। साथियों आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में अंडमान और निकोबार में कौन से संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? एक्स कवच का है जो किया गया। हाल ही में अंडमान और निकोबार में कौन से संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? एक्स कवच का है आयोजन किया गया। इसमें बताया गया कि अंडमान और निकोबार कमांड में संयुक्त सेना अभ्यास एक्स कवच का समापन हुआ। अंडमान और निकोबार कमांड में थल सेना, वायु सेना और तटरक्षक बलों की संपदाओं ने इसमें को शामिल करते हुए बड़े स्तर पर एक संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स कवच का आयोजन किया गया। 23 फरवरी 2023 को शुरू हुआ। यह अभ्यास 7 अप्रैल तक चला, यानी 23 फरवरी 2023 से इसकी शुरुआत हुई और ये 7 अप्रैल तक चला। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। कौन सा कहाँ हुआ? अंडमान और निकोबार में हुआ। इसमें अभ्यास का नाम एक्स कवच था। इसमें कौन से ने भाग लिया? थल सेना ने, नौसेना ने, वायु सेना ने और तटरक्षक बलों ने इसमें भाग लिया। तीन तेईस फरवरी से लेकर है सात अप्रैल तक है चला। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। आपसे पूछा गया कि संयुक्त युद्ध अभ्यास ओरियन तेईस का आयोजन कहाँ किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों। आपसे पूछा है संयुक्त युद्धाभ्यास ओरियन तेईस का आयोजन है जो कहाँ किया गया? आपसे पूछा गया है कि संयुक्त युद्धाभ्यास ओरियन तेईस का है जो आयोजन कहाँ किया गया? आंसर रहेगा फ्रांस में इसका आयोजन किया गया। फ्रांस व नाटो सदस्य इसमें भाग ले रहे हैं। भारतीय वायुसेना इसमें भी भाग ले रही है। राफेल लड़ाकू विमान इसमें भाग लेगा, यानी इसमें कौन भाग लेगा? अपने भारत से राफेल है जो इसमें भाग लिया। कौन से? ओरियन तेईस। इसका आयोजन कहाँ किया गया? फ्रांस में किया गया। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। आगे बढ़े, अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? सी आर राव को दिया गया। आपसे पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? सी आर राव को दिया गया। आगे है, हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बोरोक्सो ऐप है, उसको कहाँ लॉन्च किया? राष्ट्रपति जी ने महिला सुरक्षा के लिए बोरोक्सो ऐप है, वो कहाँ लॉन्च किया? आंसर रहेगा असम में किया। इस ऐप को गुवाहाटी हाईकोर्ट ने तैयार किया था। इस ऐप को किसने तैयार किया था? गुवाहाटी हाईकोर्ट के द्वारा इस ऐप को तैयार किया गया। कौन से बोरोक्सा ऐप है, इसको किसने लॉन्च किया? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। इसका क्या है? यह महिला सुरक्षा के लिए है। इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, महिला सुरक्षा के लिए है और राष्ट्रपति जी ने इसको लॉन्च किया। इसमें जो महिला हेल्पलाइन नंबर है वो 181 रहेंगे, यानी वन एक सौ इक्यासी रहेंगे। आपसे जो महिला का हेल्पलाइन नंबर है वो एक सौ इक्यासी रहेंगे। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में गठित भारत की पहली नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान किसे बनाया गया है? सुषमा पटेल को बनाया गया है। किसकी? भारत की पहली नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान। आपसे पूछा है कि जो भारत की अभी हाल ही में पहली नेत्रहीन टीम का गठन किया गया है उसमें कप्तान किसे बनाया गया है? तो सुषमा पटेल को बनाया गया है। ये मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, कहाँ की रहने वाली है? मध्य प्रदेश की ये रहने वाली है। भारतीय क्रिकेट टीम का पहला मैच नेपाल के साथ होगा। किसके साथ खेलेगी भारतीय टीम? नेपाल के साथ। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं साथियों। आपसे पूछा है चुनाव चुनाव आयोग द्वारा किस पार्टी का राष्ट्रीय दर्जा हो, पार्टी होने का दर्जा समाप्त किया गया, यानी चुनाव आयोग द्वारा किस पार्टी का राष्ट्रीय दर, पार्टी होने का दर्जा है जो समाप्त किया गया। तो तीन पार्टी कौन कौन सी हैं? तृणमूल कांग्रेस है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है। इनका राष्ट्रीय पार्टी होने का है जो दर्जा अब समाप्त कर दिया। किसने किया? चुनाव आयोग द्वारा। इन तीनों पार्टियों का जो वोट शेयर है देश भर में छह प्रतिशत से कम है, यानी इन तीनों पार्टियों का जो वोट शेयर है वो छह प्रतिशत से कम है। इसके अलावा आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। वर्तमान में छह राष्ट्रीय पार्टियां हैं, यानी आम आदमी पार्टी है उसको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया गया है। वर्तमान में भारत में छह राष्ट्रीय पार्टियां हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। विश्व के सबसे आपराधिक देशों की 2023 रैंकिंग में भारत का स्थान है कौन सा है? तो भारत है जो साथियों सत्तरवें स्थान पर है। दुनिया के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग जारी की, जिसमें वेनेजुएला को शीर्ष स्थान मिला है, यानी भारत है जो सत्तरवें स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? सत्तरवें स्थान पर है और वेनेजुएला है जो शीर्ष स्थान पर है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में हिंद प्रशांत क्षेत्र में बालिकतान संयुक्त सैन्य अभ्यास किसने प्रारंभ किया? इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, आपसे पूछा है हिंद प्रशांत क्षेत्र में बालिकतान संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो किसने प्रारंभ किया? अमेरिका और फिलीपींस ने है जो किया। इसमें क्या है कि इसका उद्देश्य प्रमुख रूप से चीन को घेरना है। बालिकतान संयुक्त सैन्य अभ्यास की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। ये भी इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में बालिक बालिकतान संयुक्त सैन्य अभ्यास है जो किसने प्रारंभ किया, यानी किसने किया? आपका आंसर रहेगा अमेरिका और फिलीपींस ने किया। और इसकी जो शुरुआत है साथियों उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई, उसका प्रमुख उद्देश्य क्या है? चीन को घेरना है इसका प्रमुख उद्देश्य है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर अपने बात करेंगे। आपसे आगे प्रश्न पूछा गया है कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत की ओर से एकमात्र स्वर्ण पदक है जो किसने जीता? अमन सहरावत ने जीता। पिचहत्तर किलो वर्ग किलो वर्ग में इन्होंने जीता। फाइनल मुकाबले में इन्होंने किर्गिस्तान के के अलमाज सम्मान बेकोव को नौ चार से हराकर जीता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा जिसमें India Current Affairs पूछा जाता है, यह प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत की ओर से एकमात्र स्वर्ण किसने जीता? अमन सहरावत ने। पिचहत्तर किलोग्राम के वर्ग में इन्होंने जीता। फाइनल मुकाबले में किर्गिस्तान के अलमाज सम्मान बेकोव को इन्होंने नौ चार से है हराया। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। हाल ही में बृहस्पति और उसके उपग्रह के अध्ययन के लिए जूस मिशन किसने प्रारंभ किया? आपसे पूछा है कि बृहस्पति और उसके उपग्रह के अध्ययन के लिए जूस मिशन है जो किसने प्रारंभ किया? यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। लगा लो साथियों, स्टार इंपॉर्टेंट है। अंतरिक्ष अनुसंधान और अंतरिक्ष से संबंधित अगर प्रश्न पूछेगा तो यह डीपली प्रश्न बनता है। संभावित है कि यह प्रश्न आपसे पूछ ले। आपसे पूछा है कि हाल ही में बृहस्पति और उसके उपग्रह के अध्ययन के लिए जूस मिशन है जो किसने प्रारंभ किया है? तो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने किया है। बृहस्पति ग्रह के बर्फीले उपग्रहों के अध्ययन के लिए इसको प्रारंभ किया गया। इसको एशियन फाइव रॉकेट से लॉन्च किया गया। ये भी अपने को पता होना चाहिए, इसको एशियन फाइव रॉकेट से है जो लॉन्च किया गया। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन है कि शैली सिंह ने भारत के इतिहास की सबसे लंबी छलांग लगाकर कौन से खेलों के लिए क्वालिफाई किया? एशियाई खेलों के लिए है जो क्वालिफाई किया है किसने? शैली सिंह ने भारत के इतिहास की सबसे लंबी छलांग लगाकर कौन से खेलों के लिए क्वालिफाई किया? एशियाई खेलों के लिए है क्वालिफाई किया है। शैली सिंह ने 9.48 मीटर की छलांग लगाकर एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई किया। शैली सिंह ने 6.48 मीटर की छलांग लगाकर एशियाई खेलों के लिए क्वालिफाई किया। इंपॉर्टेंट रहेगा, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है। एक बार दोबारा देखिए कि भारत के इतिहास की सबसे लंबी लंबी छलांग लगाकर कौन से खेलों के लिए क्वालिफाई किया है शैली सिंह ने? एशियाई खेलों के लिए 6.48 मीटर की लंबी छलांग थी साथियों, इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिएगा 6.48। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। आपसे पूछा गया कि हाल ही में अर्थशास्त्री उत्साह पटनायक को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया है? तो मेलकम आदि शिया 2023 पुरस्कार है जो दिया गया। कौन सा? मेलकम मेलकम आदि शिया 2023 पुरस्कार दिया गया। इस पुरस्कार की शुरुआत 2000 से हुई थी। 2022 का पुरस्कार प्रभात पटनायक को दिया गया। अभी किसको दिया गया है? उत्साह पटनायक को, जो अर्थशास्त्री है उनको मेलकम आदि सेमिया आदि शेषिया आदि शेषिया 2023 पुरस्कार दिया गया है। 2022 किसको दिया गया था? प्रभात पटनायक को दिया गया था। इसकी शुरुआत है वो 2000 से हुई थी। तो साथियों ये एक Revision Class थी India Current Affairs की। इसमें जो महत्वपूर्ण 25 प्रश्न मैंने आपके साथ शेयर किए, साथ ही उनसे जुड़े जो महत्वपूर्ण तथ्य थे वो भी शेयर किए। मेरे द्वारा किया गया प्रयास अगर आपको सार्थक लगा है साथियों तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।